Hey guys, good morning, welcome to use of time by Anupriya Anand. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हर रोज़ सुबह छः बजे करंट अफेयर और शाम आठ बजे general awareness की क्लास होती है इस चैनल में। अगर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल में जो क्वेश्चंस होती है वो सारे टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चंस होते हैं। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो अभी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और डेली क्लास लेते रहिए। समय को व्यर्थ ना करते हुए क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। देखिए सवाल नंबर वन, भारत सरकार की तरफ से हाल ही में तुर्कमेनिस्तान में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? सवाल ध्यान से सुनिएगा। भारत सरकार की तरफ से हाल ही में तुर्कमेनिस्तान में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किसे किया गया है? तो विधु पी नायर जी को नियुक्त किया गया है। किसे अगला राजदूत नियुक्त किया है भारत का? तो विद्युत पी नायर जी को। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर दो, नाबार्ड ने अपने उनचालीसवें स्थापना दिवस पर पहली बार निम्न में से किसका आयोजन किया है? ध्यान से सुनिएगा सवाल, नाबार्ड ने अपने उनचालीसवें स्थापना दिवस पर पहली बार निम्न में से किसका आयोजन किया है? तो डिजिटल चौपाल का। किसका आयोजन किया है? डिजिटल चौपाल का। याद रखना, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर तीन, सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने पंजाब व हरियाणा, हिमाचल प्रदेश व कलकत्ता हाई कोर्ट के कितने अतिरिक्त जजों को अस्थायी जज बनाने की सिफारिश की है? सुप्रीम कोर्ट ने कितने जजों को? तो दोस्तों पांच जजों को। ध्यान से सुनिएगा, supreme court Kolkata supreme court के कॉलेजियम ने पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, कोलकाता हाई कोर्ट के कितने अतिरिक्त जजों को अस्थायी जज बनाने की घोषणा की है? तो पांच जजों को। याद रखना, ऑप्शन नंबर पांच सही है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर चार, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने हाल ही में किस बीमारी की पहली स्वदेशी वैक्सीन को मंजूरी प्रदान कर दी है? केंद्रीय सरकार ने स्वास्थ्य केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने हाल ही में किस बीमारी की पहली स्वदेशी वैक्सीन को मंजूरी प्रदान कर दी है? तो निमोनिया। याद रखना है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर पाँच, हाल ही में बांग्लादेश में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? बांग्लादेश के अगले राजदूत को किसे नियुक्त किया गया है? विक्रम दुरईस्वामी को। याद रखना है, विक्रम दुरईस्वामी को, ऑप्शन नंबर एक सही है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर छः, पत्रिका द लेसेंट की एक रिपोर्ट के मुताबिक सदी के अंत तक भारत की आबादी घटकर कितनी हो जाएगी? पत्रिका द लेसेंट के मुताबिक बताइए, उसके रिपोर्ट के मुताबिक भारत की जो है आबादी घटकर कितनी हो जाएगी अंत तक? तो दोस्तों उसके मुताबिक एक दशमलव जीरो नौ अरब हो जाएगी भारत की आबादी घटकर। याद रखना ऑप्शन नंबर एक सही होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर सात। हाल ही में अफगानिस्तान में भारत के अगले राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? ध्यान से सुनिएगा, हाल ही में अफगानिस्तान में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो राजेंद्र सॉरी रुदेंद्र टंडन को। किसको? रुदेंद्र टंडन को। याद रखना ऑप्शन नंबर एक सही है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर आठ। संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी वार्षिक अध्ययन के अनुसार वैश्विक स्तर पर बीते कितने वर्षों में 10 लाख से अधिक लोग कुपोषित की श्रेणी में शामिल हुए हैं? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जी हाँ दस वर्ष। याद रखना है ऑप्शन नंबर सॉरी पाँच वर्ष होगा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, दस वर्ष नहीं होगा, पाँच वर्ष होगा। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर नौ। हाल ही में लेसेंट द्वारा कितने देशों एवं क्षेत्र के लिए वर्ष 2017 से दो इक्कीस सौ तक, वर्ष 2017 से 2100 तक प्रजनन क्षमता मृत्यु दर और प्रवास एवं जनसंख्या परिदृश्य की संदर्भ में वैश्विक पूर्वानुमान विश्लेषण प्रस्तुत किया गया है। सवाल रिपीट कर रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में लेसेंट द्वारा कितने देशों एवं क्षेत्रों के लिए वर्ष 2017 से वर्ष 2100 तक प्रजनन क्षमता मृत्यु दर और प्रवास एवं जनसंख्या परिदृश्य के संदर्भ में वैश्विक पूर्वानुमान विश्लेषण प्रस्तुत किया गया है कितना? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक सौ पंचानवे। याद रखना है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर दस, ये हमारा अंतिम प्रश्न है। अगर पहली बार आए हो चैनल में तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा चैनल को और वीडियो को लाइक कीजिएगा। जितना शेयर कर सकते हो उतना शेयर करो, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं सारे टॉप सिलेक्टेड क्वेश्चन है। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इससे पिछली वीडियो को देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन है, उस पर देख सकते हो आप, और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक डाल रखी है। और अगर आप मुझे टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो करना चाहते हो तो उसकी लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप मुझे फॉलो कर सकते हो। या फिर टेलीग्राम पे आप सर्च कर सकते हो use of time by Anupriya Anand, वहाँ पे आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, आप वहाँ पे जा, जाकर ज्वाइन भी कर सकते हो हमें। अगले प्रश्न को देखिए, सवाल नंबर दस, हमारा अंतिम प्रश्न। चुनाव आयुक्त अशोक लवासा को हाल ही में किस बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? कौन से बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा एशियाई विकास बैंक का। ध्यान से सुनिए, चुनाव आयुक्त अशोक लवासा को, किसको? अशोक लवासा को हाल ही में किस बैंक का? तो एशियाई विकास बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। याद रखना है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you friends, thanks for watching my video.